आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में, क्योंकि इस स्टॉक में तीन परसेंट की गिरावट दिखी है। आज भी क्वेरी आया था और रेगुलर आता है कि सर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का क्या टारगेट है, किस प्राइस पे बाइंग करें। तो मैं बोलता हूँ 78 82। तो उनका क्वेरी आता है कि सर स्टॉक तो 97 पे ट्रेड कर रहा है, 94 पे कर रहा है। अरे मुझे भी पता है कि 94 पे कर रहा है, मैं कह रहा हूँ कि 78 82 का वेट करो। मेनली जो बाजार में लॉस के रीजन होते हैं कि लोगों को वेट ही नहीं करना है। सर अभी खरीदना है मतलब अभी खरीदना है तो खरीदो, फिर स्टॉक जाएगा 15% लॉस में तो बेच देना, फिर बोलना कि बाजार गैम्बलिंग है। क्योंकि जब तक आप डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करते हो, जब तक आप ट्रेंड लाइन को फॉलो नहीं करते हो, तब तक आप बड़ा शेयर पैसा बना ही नहीं पाएंगे शेयर बाजार से। यहाँ देखेंगे this Harvard alumnus leads R S sixty three, मतलब वही सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास का कंपनी। ये वैद्यनाथन जी के बारे में कहा जा रहा है, इन्होंने हार्वर्ड से पढ़ाई करी हुई है। और यहाँ कुछ भी न्यूज़ नहीं है, जो भी न्यूज़ है सभी कॉमन न्यूज़ है, उसका कुछ भी इम्पैक्ट नहीं दिखेगा। म्यूचुअल फंड की बाइंग दिखी, जीक्यूजी पार्टनर अमित जैन की बाइंग दिखी, इसके कारण डिलीवरी बेटर दिख रहा है और ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। जहां bank Nifty near around 2500 points गिरे, वहीं इसका ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। और हमने कहा कि 92 के नीचे शॉर्ट करेंगे और 100 के ऊपर लॉन्ग करेंगे। ये एक कंसोलिडेट फॉर्म है। अगर 92 को ब्रेकडाउन करे तो आप 82 76 के दो टारगेट लेंगे और 100 के ऊपर पर ही लॉन्ग करेंगे। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, एवरेज आउट करना है तो वेट करें ना 80 के आसपास के लेवल का। इस जोन पे तो बिल्कुल बाइंग करने की सलाह मैं नहीं दे सकता हूं।